अब जैसे देखिए और लाइन सब क्या सब आ सकता है इसमें। कहता है कि पाठ्य पुस्तक में यह प्रयास किया गया हो कि बच्चों में रटने की प्रवृत्ति, परिभाषाएं, सूत्र वर्णन, अमूर्त प्रत्यय इत्यादि को मिले कोई स्थान न मिले। कहने का मतलब है कि रटंत प्रणाली से बच्चों को क्या किया जाए, मुक्त किया जाए। बच्चे को रटने पर जोर नहीं देना है, है ना। कह रहा है कि क्या कहते हैं, पाठ्य पुस्तक में यह प्रयास किया गया हो कि यानी कि पाठ्य पुस्तक में मतलब पाठ्य पुस्तक की बातें हैं, इसके लिए आप समझिए पाठ्य पुस्तक में ये ध्यान रखा जाए कि बच्चों को जो है क्या किया जाए, रटंत प्रणाली से दूर किया जाए, है ना। क्योंकि रटंत प्रणाली बच्चे थोड़ा देर के लिए सीख सकते जरूर है, लेकिन बेहतर नहीं हो सकते। उसके बाद कहता है बच्चों को शिक्षण में निम्न बिंदुओं पर घटनाओं मतलब से ध्यान देना चाहिए। अब कौन कौन सा कह रहा है कि बच्चों को शिक्षण के में निम्न तथ्यों पर ध्यान दिया जाए, है ना। अब जैसे समझिए इसमें क्या है, पहला है बच्चों की उत्सुकता बढ़े, बच्चे अपने विचार में सहज रूप से व्यक्त करें। पहला ऑप्शन समझिए क्या कह रहा है, बच्चे अपने विचार को सहज रूप से कह सके या व्यक्त कर सके। कुछ समझे? इसका मतलब ये हुआ कि अब बच्चा जो है सहज रूप कब होगा, जब मान लीजिए कि जिस व्यक्ति को आप, जैसे कि आप बच्चे को प्यार से थोड़ा बात कीजिएगा, समझाइएगा, है ना, किसी बात पर तुरंत नहीं उसको मार दीजिएगा, बात कह दीजिएगा, तो ऐसे में बच्चा सहज महसूस करता है। और जब ये बच्चा सहज महसूस करता है तो वो आपको क्या करेगा, सारी बातें बताएगा। अब जैसे कि मान लीजिए कि हम आपको एक बात बता रहे हैं, स्कूल में क्या किया जाता है कि बच्चे को एग्जाम जब लिया जाता है तो तब की बात कर रहे हैं, टीचर सब पूरा बोर्ड पर आंसर कर देगा उसका, और बच्चे को कहेगा कि उतार लो, उतार लेगा और उसको 98, 95, 93 ऐसे नंबर आ जाते हैं। और ऐसे नंबर आने के बाद क्या होता है कि आपको आश्चर्य लग जाएगा कि भाई इतना तेज तो है ये नहीं है बच्चा, आपका घर का बच्चा है, आपको नहीं पता है कि कैसा है नहीं है, है? अगर थोड़ा सा भी बच्चा पर ध्यान दे रहे हैं तो आपको पता चल जाएगा कि बच्चा हमारा तेज है कि नहीं, कितना समझ रहा है कि नहीं, ये तो सारी बातें पता है। अब 95, 93 नंबर लेकर के आया है तो आपको थोड़ा सा आश्चर्य तो होगा, भाई कहीं ना कहीं तो झोल है। तब जाकर के स्कूल से मिलिएगा कि भाई इतना बच्चा कैसे आ गया, लेकिन ऐसा नहीं होता है। गार्जियन खुश होते हैं कि हमारा बच्चा सच में कहीं सीख रहा है, लेकिन ऐसी कोई बातें नहीं होती है। भाई 1 महीना, 2 महीना, 4 महीना के अंदर में बच्चा में ऐसा क्या कर दिया आपकी मतलब वो प्रेजेंट में जो क्वेश्चन मिला है उसको कहिए बनाने के लिए तुरंत सामने। हाँ, तो प्राइवेट में ऐसा होता है, तो थोड़ा समझिए। बस। अब अगला नंबर कहता है बच्चों की उत्सुकता बढ़े। तो हम क्या करें, बच्चे अपने विचार सहज रूप से कह सके। तो अब जैसे बच्चा जैसे ही मतलब से जो है क्लास में क्या किया जाता है, अगर थोड़ा सा भी मान लीजिए कि पर बदमाशी की एक कर्ची खींच दिया जाता है, ऐसे में बच्चा सहज रूप नहीं होगा, कोई छोटी छोटी प्रॉब्लम है वो नहीं कह पाएगा, है ना। तो जैसे कि मान लीजिए कि हमारे घर के भी बच्चे रहते थे स्कूल में, तो देखते थे कभी काल कोई हो जाता था। जैसे कि एक बच्चा है वो रोज जाता है स्कूल, और उसको क्या किया जाता है, किसी लड़के के द्वारा उसको टॉर्चर किया जाता है, कुछ कह देता है, कहीं टोन देता है, बिठुआ काट लेता, कुछ भी इस तरह से ऐसा करते हैं। अब एक दिन, 2 दिन, 4 दिन बर्दाश्त करते करते एक दिन क्या होता है, ये लड़का उसको पीट देता है, और हम कहते हैं सख्त मना है कि लड़ाई नहीं करना है। अब जैसे ही पहुंचते हैं स्कूल में, देखते हैं कि वो तो आ ही नहीं रहा है प्रिंसिपल के पास से, और वहां पर बैठ करके रो रहा है। उसको पता है कि जैसे ही सुनेंगे मारेंगे, या मान लीजिए कि बोलेंगे कि क्यों लड़ाई किया। अब ऐसे सिचुएशन में क्या करेगा, तो जा करके देखे फिर हम तो वहां पर देखे कि उस लड़का को तो फिर बाद में पता चला कि इसको कई दिन से परेशान कर रहा था वो। अब बताइए, फिर हम टीचर से बात किए। फिर यहाँ पर कहता है बच्चों की उत्सुकता बढ़े। क्या बढ़े? बच्चों की उत्सुकता बढ़े। कहने का मतलब है कि कुछ ऐसा मान लीजिए कि आप बच्चे को सिखाइए कि उसको लगे कि हाँ ये तो हमारे काम का चीज है, बड़ाई। अब जैसे कि हम बता रहे हैं एग्जाम्पल में, अब बच्चे को मान लीजिए कि EVS का पॉइंट पढ़ा रहे हैं कुछ इस तरह का, और उसको क्या बता दीजिए कि जैसे बाल में कंघी करके कागज को उठाओगे तो चुंबक का प्रभाव उस पर पड़ जाता है तो उठ जाता है। तो उसको प्रैक्टिकल करने के लिए घर पे बोलिए, देखिए भर दिन उसी में लगा रहेगा, है ना। कोई ड्राइंग है, कह दीजिए कि इस तरह से बना करके अगर लाया तो तुमको इतने मार्क्स मिलेंगे, मार्क्स की नहीं बल्कि गुड, वेरी गुड, एक्सेलेंट, कुछ इस तरह की बातें बढ़ा चढ़ा करके बोल दीजिए। देख लीजिए बच्चा बड़ी मार्मिकता से ढंग से बना करके लाएगा, है ना। तो कहने का मतलब क्या कह रहा है इसमें कि बच्चों की उत्सुकता, कुछ ऐसा चीज उसको बेहतर लगे जिसमें बच्चे की उत्सुकता यानी कि उस काम को करने में उसको अच्छा लगे, है ना, ऐसा होना चाहिए। चुंबक का प्रभाव के कारण है। <laughs> हाँ, पढ़िएगा साइंस तब ना। कर बच्चे करके सीखे, क्या तीसरा है, बच्चे करके सीखे का मतलब किसी भी काम को बच्चे को हम प्रैक्टिकली करके सीखने की बात करते हैं, है ना। अगर किसी काम को करने के लिए अगर उसे देते हैं तो वो देखिएगा, अगर मान लीजिए आप ही कोई काम कर रहे हैं, जिस तरह से कर रहे हैं वो भी उसी तरह से करने लगेगा। थोड़ा सा गड़बड़ हो जाता है तो हम लोग क्या होते हैं, हम लोग एक ढांचा का काम करते हैं, उसको थोड़ा सा ठीक कर देते हैं, ऐसे नहीं ऐसे करो, बस हो गया। फिर अगला नंबर है प्रश्न करे या प्रयोग कर सके। अब समझिए, प्रश्न करे या प्रयोग कर सके। समझिए, प्रश्न करने का मतलब क्या है, बच्चे को कोई चीज आप पढ़ा रहे हैं, समझ में आ रहा है तब तो प्रश्न कर रहा है, नहीं समझ में आएगा वो प्रश्न नहीं करेगा आपसे, क्योंकि उसे लगेगा कि ये चीज तो जानिए नहीं रहा है, कहीं कुछ बोलेंगे तो हो सकता है कहीं क्वेश्चन पूछ दे, कुछ पूछ ले उसी में से, ये चीज हम समझ रहे हैं ही नहीं। तो कहने का मतलब यहाँ पर भी सोचने वाली बात है कि अगर बच्चा समझेगा तो वो क्वेश्चन करेगा, और अगर क्वेश्चन नहीं कर रहा है तो सीधे सीधे समझ जाइए कि बच्चा नहीं समझ रहा है। समझ रहे बात को? तो अगला नंबर है कि बच्चे पाठ्य पुस्तक से बेहतरीन तरीके से जुड़े, इसके लिए बच्चे जो है, बच्चे पाठ्य पुस्तक से बेहतरीन तरीके से जुड़े। अरे यार, समझिए बात को, बेहतरीन तरीके से जुड़ने का क्या मतलब? बच्चे पाठ्य पुस्तक से बेहतरीन तरीके से जुड़े, इसके लिए क्या क्या प्रयास हमारा होना चाहिए? इसके लिए प्रस्तुति निम्न लिखित है। इसके लिए क्या है? इसके लिए प्रस्तुति निम्न लिखित है। कहने का मतलब है जो नीचे में हम प्रयोग दिखाने जा रहे उसके आधार पर बच्चा को आप बेहतर से कनेक्ट कर सकते हैं, जोड़ सकते हैं। तो पहला है कहानी के माध्यम से। क्या क्या बोले? कहानी, कहानी का है? कहानी के माध्यम से, कविता के माध्यम से, है ना, कविता भी है, कविता के माध्यम से, नाटक के माध्यम से, नाटक के माध्यम से। उसके बाद में है संवाद, संवाद के माध्यम से। उसके बाद में है पहेलियां, पहेलियां इसके माध्यम से, और क्रियाकलाप, क्रियाकलाप के माध्यम से, के माध्यम से हम बच्चों को जोड़ सकते हैं, है ना। तो कहानी जैसे हम कहते तो बच्चा अपने आप को उसका किरदार समझने लगते हैं, है ना, अपने आप को भी उस कहानी का एक पात्र समझ लेता है। तो इसीलिए कहानी से बच्चा क्या अपने आप को जोड़ लेता है। कविता के माध्यम से भी, नाटक में भी उसी तरह से वो भी अपने आप को उसका एगो पार्ट। संवाद के माध्यम से, संवाद का मतलब क्या होता है कि अगर मान लीजिए कि किसी चार बच्चे को मिला करके और कोई कोई दो लाइन बोलने के लिए बोलते हैं कि मतलब से इसमें पार्टिसिपेट करने के लिए, उसके माध्यम से भी। पहेलियां बुझाओ जिसको कहते हैं, है ना, तो इसका मतलब पहेलियां के आधार पर भी बच्चे को हम क्या कर सकते हैं, एक दूसरे से जोड़ सकते हैं। क्रियाकलाप के माध्यम से, यानी कि किसी कार्य को एक्टिविटी करके सीखने की बात कर सकते हैं। तो इस तरह से हम बच्चे को क्या कर सकते हैं, जोड़ सकते हैं, है ना। फिर कहता है बच्चे में कुछ बातों के प्रति अवसर, किस्से, कहानियां और इस्तेमाल महत्वपूर्ण होता है। अब जैसे कि क्या कह रहा है कि बच्चों में कुछ बातों के प्रति, क्या कहता है, बच्चों में कुछ बातों के प्रति किस्से, कहानियां और अवसर जो है, अवसर का मतलब समझिए, अवसर, किस्से, कहानियां और इस्तेमाल महत्वपूर्ण होता है, यानी कि क्योंकि बच्चे कहानी के पात्र को अपने आप के साथ क्या करते हैं, उसको समायोजन कर लेते, मतलब जोड़ लेते हैं अपने आप को भी उसका क्या एक पात्र बना लेते हैं, है ना। फिर कहता है इस्तेमाल सभी तरह के मतलब से जानवर, कह रहे कि बच्चे जो है इस्तेमाल सभी तरह के जानवर, कीड़े मकोड़े, मतलब से पक्षी इत्यादि के लिए करते हैं। कह रहे कि बच्चा जो है सभी तरह के, चाहे जानवर हो, पशु पक्षी हो, सबके लिए क्या जानवर की बात करता है वो, मतलब से एक ही चीज समझता रहता है, क्योंकि सबका उसके पास वर्ड मीनिंग नहीं होता। कह रहे बच्चों एक खुली माहौल में अपनी बात को बेझिझक कहते हैं। खुली माहौल का मतलब, अब जैसे देखिए घर में अगर कोई बुजुर्ग व्यक्ति है, दादा दादी अगर बच्चे को बहुत ज्यादा प्यार करते हैं तो कोई भी बात स्कूल का उसका हुआ तो उसको आकर के सुनाएगा। अगर मम्मी उसको तुरंत है मतलब से झिझक देती है, है ना, डांट देती है, पापा अगर उसको डांट देता है तो उसको नहीं बोलेगा। लेकिन बच्चे को जिससे बहुत ज्यादा मतलब से स्नेह रहता है, प्यार रहता है, उसको बोल देता है मतलब से, है ना। तो कहने का मतलब अगला है कि बच्चों के अपने विचार, अवलोकन की रिपोर्ट, स्वयं के अनुभव के अभिव्यक्ति, स्वयं के अनुभव के अभिव्यक्ति, किसी बात के लिए तर्क प्रयोग और उसके बाद में है के बाद उसके परिणाम इत्यादि ऐसे अवसर है जिससे गुणात्मक रूप से पता चलता है कि बच्चों में मतलब से बच्चों को क्या सीख रहे हैं, कि बच्चे क्या सीख रहे हैं और क्या नहीं सीख रहे हैं, इसका पता चल जाता है। फिर कहता है आकलन के लिए संकेतकों की एक सूची नीचे दी गई है जिसके आधार पर हम कह सकते हैं कि बच्चे वास्तव में कैसे सीख रहे हैं। अब जैसे देखिए पहले हम बात कर रहे हैं अवलोकन और रिपोर्ट करना, है ना। अवलोकन क्या कह रहा है, अवलोकन या रिपोर्ट करना। अवलोकन या रिपोर्ट का क्या मतलब होता है? अवलोकन या रिपोर्ट का मतलब होता है कि आप किसी चीज को चित्र देख करके आप उसको अवलोकन करके उसको क्या कर रहे हैं, उसके बारे में बता रहे हैं, समझा रहे हैं, है ना। अब जैसे बच्चे को हम कहेंगे कि देखो ये क्या है, ब्लैक बोर्ड है, और सीधे ऐसे व्याख्या दे करके कहेंगे कि देखो ब्लैक बोर्ड ऐसे होता है, उस पर लिखा जाता है, पढ़ाया जाता है, तो किस तरह की बातें अगर सीधे कहेंगे। लेकिन हम अगर विजुअलाइज, अगर चित्र दिखा करके बताना चाहते हैं तो सीधे कहेंगे कि ये देखो क्या है, बस बच्चा देख रहा है कि ये क्या है, ये एक बोर्ड है जिस पर लिखाया जा रहा है, मिटाया जा रहा है। तो इस तरह से बच्चा कोई भी चीज को विजुअलाइज करके देखता है, है ना। फिर अगला नंबर कहता है कि चर्चा करना, करे अवलोकन, रिपोर्ट करना, चित्र देख करके करना, बताना और तस्वीरें और नक्शे बनाना। तो कहने का मतलब क्या क्या सब, चित्र देखकर बताना या तस्वीर और नक्शे बनाना। चित्र देख करके मतलब से उसके बारे में बोलना या नक्शे बनाना, ये सारा चीज उसमें मतलब से इन्वॉल्व है। फिर अगला नंबर कहता है चर्चा करना। चर्चा करने का क्या मतलब, करे सुनना, बोलना, अपनी राय देना और दूसरों की राय सुनना। चर्चा करने का मतलब है, अगर मान लीजिए कि आप बच्चे को कहीं घुमाने के लिए ले जा रहे हैं और वहां से घुमा करके लाए और स्कूल में क्या कर रहे हैं, सबको पार्टिसिपेट कर रहे हैं कि इस टॉपिक पर सब आदमी मिल करके बोलो, तो बच्चा उस पर बोलता है और जैसे ही बोलता है तो हम ये समझ जाते हैं कि नहीं, बच्चा कहीं ना कहीं क्या कर रहा है, इन बातों से अवगत हो रहा है कि उसको जो है इन सब चीजों से रिलेटेड क्या आ रहा है या नहीं आ रहा है, है ना। तो यहाँ पर क्या सब बता दिए हम, चर्चा करना मतलब सुनना, बोलना, अपनी पर राय देना और दूसरा जो बच्चा सब बोल रहा है उसको भी सुन करके अपने ज्ञान को बढ़ाना। हो सकता है मान लीजिए कि कोई बच्चा ऐसा हो कि किसी ने कोई दूसरा चीज ऑब्जर्व किया हो और किसी ने कोई दूसरा चीज, जब दोनों में डिफरेंट होगा तो क्या, जो वो नहीं जानता होगा उससे सीख लेगा, जो वो नहीं जानता होगा उससे सीख लेगा। इससे भी बच्चा एक दूसरे से भी सीखता है, है ना। उसके बाद है अभिव्यक्ति, करा चित्र द्वारा हाव भाव से सृजनात्मक लेखन करना। अब जैसे हम कभी कभी क्या चित्र खाली लिख देते हैं और कहते हैं इस चित्र के आधार पर आप कहानी लिखो, है ना। अब जैसे मान लीजिए कि यहाँ पर क्या कर देते हैं कि एक जंगल में शेर सो रहा है ना, इस टाइप का एगो इमेज देते हैं यहाँ पर, है ना। वहां पर चूहा उसके शरीर पे दौड़ रहा है, है ना, और उसके नीचे में क्या कर लेता है, शेर उसको पकड़ा हुआ रहता है। तो ऐसा प्रतीत होता रहता है चित्र के माध्यम से कि चीता क्या करे, मतलब से शेर क्या कर रहा है, शेर से वो प्रार्थना कर रहा है चूहा, फिर उसको छोड़ देता है। इस तरह का खाली फिगर दिया हुआ हो और बच्चे को बोल दो कि इस चित्र को देख करके आप क्या करो, इस चित्र को देख करके आप कहानी बोलो, है ना। तो बच्चे क्या करते हैं, उससे रिलेटेड कहानी बोल देते हैं, समझ गए। तो कहने का मतलब कहीं ना कहीं इन चीजों को याद रखिएगा। और जितना भी चीज है केवल बच्चे को केंद्र मान करके सीडीपी लिखा गया है। और हम लोगों को भी गेट तो खुला हुआ था ना, सटाने न दिए थे। इस तरह से यहाँ पर अगला नंबर कहता है व्याख्या, कह तर्क देना तथा तर्क के आधार पर चीजों को संबंध जोड़ना। कह रहा है कि बच्चे से अगर हम व्याख्या कर रहे तो उसके बारे में अगर मान लीजिए हम पूछते हैं तब बच्चा अपना तर्क देता है, जो भी कुछ जानता है उसके बारे में वो तर्क देगा, है ना। तो वो तर्क देगा, तर्क देना भी होता है। उसके बाद है वर्गीकरण का करने का मतलब समझिए। कह रहा है कि समूह बनाना एवं तुलना करना। अब यहाँ पर देखिए वर्गीकरण करने का मतलब होता है एक समूह बनाना और तुलना करना। तुलना करने का मतलब यहाँ पर नेगेटिव भाव तो आता है, लेकिन सोच लीजिए हम उस बच्चे का समूह बना रहे हैं जिसमें सारे बच्चे शामिल हैं, अच्छे बच्चे भी है, तेज बच्चे भी है, कहीं कमजोर भी है, मिडिल वाला भी है, सबको मिला करके एक समूह बना करके कोई वर्क दिया उसको करने के लिए, और ये दो चार समूह है, तो सब चाहेगा हमारा बेहतर हो तो हमारा बेहतर हो तो हमारा बेहतर हो, है ना। सबकी सहयोग की भावना है, टीचर भी वहां पर सहयोग कर रहे हैं। तो कहने का मतलब कहीं ना कहीं क्या है, इन चीजों को देखा जाता है कि सहयोग वाला भावना में बच्चे में किसी प्रकार की हीन भावना नहीं आती, वो सीखने, बेहतर सीखने की बात करते हैं। वो तब एक दूसरे को रिस्पेक्ट करने लगेंगे कि नहीं, इन लोगों ने मिल करके, क्या सोचेगा, इन लोगों ने मिल करके मेहनत किया और हम लोग भी तो थे, नहीं हम बेहतर कर पाए तो कोई नहीं, हम अगला टेस्ट में बढ़िया करेंगे। तो कहने का मतलब कहीं ना कहीं बच्चा में क्या होता है, इसमें मतलब सोचने की जो पॉजिटिव थिंकिंग होती है वो बढ़ जाती है। लेकिन अगर हम कैटेगरीज कर देंगे कि जैसे तेज बच्चा अलग, मध्यम वाला अलग, सब, तो इसमें बच्चे में भेदभाव की भावना आ जाएगी। ऐसे में बच्चा एक दूसरे का, अब कोई शरीर से मजबूत है, कोई दिमाग से मजबूत है, तेज है, तो शरीर से मजबूत वाला उसको कहीं पीट देगा, अगर उसको कहीं मान लीजिए नीचा दिखाने के, पीछा दिखाने की बात हुई तो। लेकिन बच्चे अगर एक तरह से मान लीजिए कि सब तरह का सब समूह में हो तो वहां पर हीन भावनाएं नहीं हो सकती, समझ गए। इस तरह से लगभग लगभग ये बहुत सारा कुछ है और इसमें बाकी है ना 8 हम बजा दिए हैं।